आईटियाई मंडी में प्रैक्टिकल को लेकर तैयारियां पूरी हैं। उसी के बाद दूसरी कक्षा को प्रैक्टिकल के लिए प्रवेश दिया जाएगा। संस्थान के सभी बात्रूम को फुल ऑपरेटेड बना दिया है ताकि कोई भी विद्यार्थी अपनी हाथ से नल को नाचुए। उन्होंने कहा कि आने वाले समय में तक्नीकी शिक्षा बोर्ट के जो भी दिशा निर्देश होंगे उनके अनुसार और दियोगिक प्रशिक्षन सल्थान मंडि को विद्यार्थियों के लिए खोल दिया जाएगा। प्रणतु सरकार के निदेशामसार अभी वो पोस्ट पॉन किया गया है जैसे ही हमें निर्देश मिलेंगे इसको जो है वो शुरू कर दिया जाएगा और हमने इसके लिए पूरी त्यारी भी कर रही थी कि हमने जो है टाइम टेवल भी अपना पूरा सेट किया था कि हमारे पास जैसे मंदी में 700 के करीब जो है केंडिडेट आने थे तो हमने इस तरह से टाइम टेबल त्यार किया था कि साथ या सतर से ज्यादा केंडिडेट एक समय वो एंटर ना करें और हमने तीन जो है वो थर्मल स्कैनर रखे हुए हैं और जो भी बाहर का भी अगर कोई केंड बाश्रूम में वासलेशिन हैं वो सभी जो है वो फुट ऑपरेटेड कर दिया है और यह सारा काम जो है वो हमारे इंस्टिचूट के इंस्ट्रक्टर ने ही यह किया हुआ है तथा उन्होंने एक जो है वो फुट ऑपरेटेड है सेनिटाइजर जो है वो खुद भी यहां इसी तरह वो हम अब एक जो है वो शावर टेंक भी हम यहां लगा देंगे ताकि कोई भी कंडिडेट हमारे यहां आता है तो दो लगाने की परपोजल है और विदिन आइधिंग वन वीग जो है वो हम इनको लगा दिये लगा देंगे और हमने जो है पूरी तैयारी कर रख तो पहले फिर हम बर्क्शॉप्स को सेनिटाइज करेंगे उसके पश्चात ही हम दूसरी क्लास को एंट्री देंगे तो हमरी तरफ से पूरी प्यारी हमने आइट आई को चलाने की कर लेगी 566706532 शरीप लिमृत इस बेस्टिट इन हमाची प्रदेश गर्सों फसल फचलिटी सवेले